पिछले तीन पीढ़ियों से ना कोई ज्ञात व्यवसाय किया है, ना कोई ज्ञात नौकरी की है, परंतु उसके बाद भी सैकड़ों करोड़ के मालिक हैं। ऐसे अभूतपूर्व गांधी परिवार, लालू यादव जी का परिवार, मुलायम सिंह जी के परिवार के अंदर जो युक्ति है, वो देश की जनता जानना चाहेगी कि भाई बिजनेस करके बढ़ा तो समझ में आता, बगैर बिजनेस किए हवा से आके टपक गया कि वो सब पाते हैं, सब प्रयास ही अनायास पा जाते हैं।
पर सुधांशु पर सुधांशु जी, अगर कांग्रेस के नेताओं ने इतना काला धन कमाया है और इतना भ्रष्टाचार किया है, साढ़े चार साल हो गए आपकी सरकार को, कितने कांग्रेस नेताओं को आपने जेल में डाल दिया?
ये समझ से बाहर है। हाँ, वो आपने बात बहुत सही कही। जो पैसा बाहर गया था, मैं आपको बताना चाहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट के कहने के बाद भी दो साल से ऊपर हो गए थे, इन्होंने एसआईटी गठित नहीं की थी। हमारी सरकार ने आने के बाद सबसे पहले ही कैबिनेट में डिसीजन लिया एसआईटी गठित करने का। फिर निगोशिएशन शुरू हुआ स्विट्जरलैंड और अन्य देशों से, जो पूरा होते होते अक्टूबर नवंबर 2014 हो गया। फिर दिसंबर 2014 में जी ट्वेंटी समिट में प्रधानमंत्री ने काले धन के विषय को रुकवाया, लगवाया। तब जाकर हमारे पास जानकारी आने का स्रोत बना। उस प्रक्रिया में दो साल लगे। तो आप चिंता मत करिए, बचने कोई नहीं पाएगा। अब भारत सरकार के पास रियल टाइम इंफॉर्मेशन आ जाती है, यानी अगर भारत के किसी व्यक्ति ने बाहर पैसा जमा किया तुरंत भारत सरकार के पास आती। मगर ये विजय माल्या और ललित मोदी ऐसे लोग जो भाग गए, इनकी भारत की संपत्ति जब्त करने के लिए हम फ्यूजिटिव ऑफेंडर बिल लाए थे, वो आपने राज्यसभा में क्यों अटका दिया? उसमें साफ प्रावधान था कि यदि कोई व्यक्ति भाग जाएगा तो उसकी भारत में जितनी संपत्ति होगी सारी जब्त कर ली जाएगी।
पर सुरजेवाला जी, ये दुरुस्त बात है कि ये कुछ किसी को पकड़ ना पाए हो, सब अभी भी मौज काट रहे हो, वो अलग बात है, लेकिन कम से कम इन्होंने कोशिश तो की। ये अमीर हुए आपके वक्त पे, कहीं इनमें से भागे आपके वक्त पे, और आपने तो इनको वापस लाने की कोशिश तक नहीं की। बीजेपी कोशिश तो करी, अभी नहीं कामयाब हुई, लेकिन कोशिश तो करी, आपने तो कोशिश ही नहीं की।
तीन बातें तो सामने आ गई। एक तो ललित मोदी बेकसूर है, अब तो भारतीय जनता पार्टी ने औपचारिक तौर से आपके प्लेटफॉर्म से कह दिया, बहुत अच्छा।
कहाँ किया?
ये मैंने कहा कहा मैंने नहीं नहीं मैंने कहा जब आपकी सरकार आई तब मुकदमा नहीं था, मुकदमा अब हुआ हमारी सरकार आने के बाद, और माल्या पर भी हमारी सरकार आने के
आपने कहा उस पर कोई मुकदमा ही नहीं है। एक मिनट, एक, एक मिनट सुनने का जरूर। अब मैं आपको बहुत जिम्मेवारी से कहता हूं, कृपया करके वित्त मंत्रालय से पता कर लीजिए, पौने पांच साल से, पौने पांच साल से आपने ललित मोदी की एक्स्ट्राडिशन की दरखास्त ही नहीं दी। क्या ये आपकी संलिप्तता को नहीं दर्शाती? नीरव मोदी भगोड़ा हो जाता है, प्रधानमंत्री के साथ फोटो खिंचवाता है। दूसरे मेहुल चौकसी, जिसे प्रधानमंत्री जी हमारे मेहुल भाई कहकर पुकारते हैं, सरकार की नाक के नीचे से चला जाता है, उनके लुकआउट नोटिस आप वापस कर लेते हैं। विजय माल्या वित्त मंत्री से मिलकर ये बताकर, अब तो वित्त मंत्री जी ने भी मान लिया जेटली साहब ने कि हाँ वो कह रहा था कि मैं लंदन जाऊँगा। चोर आपको बताए कि वो भागने वाला है और आप एजेंसीज को बताने से भूल जाएँ।
आप सर ये नहीं बोला जेटली जी ने कि लंदन जाऊँगा बताया था। जेटली जी ने बोला, आप अपना कुछ भी बोले,
ये बात कहाँ से आई भाई?
जेटली, no no
उन्होंने बोला उन्होंने बोला कि
जेटली जी ने तो इसको टोटली गलत कहा है भाई, कॉन्ट्रडिक्ट
please,
वो मुझसे मिला, बहुत संक्षेप में मिला और
किया है।
and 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 he said that he is going to go to London.
मैंने उससे बातचीत नहीं की।
He said, please check his blog.
नहीं नहीं, ये Jaitley जी ने नहीं कहा।
Please open his
नहीं नहीं कहा।
उन्होंने कहा he tried to talk to me
blog just now.
उन्होंने कहा उसने मुझसे बातचीत करने की कोशिश की।
but I said that you should talk to concern banks.
ये बड़े
देश,
उन्होंने ये वर्ड बोला।
होशियार हैं, क्योंकि प्रवक्ता इनको लगता है कि कुछ भी बोल दो कोई तैयारी के साथ आया नहीं है।
देश, नहीं नहीं, देश के वित्त मंत्री ने ये माना।
उन्होंने कहा संबंधित बैंकों से बात करिए। उन्होंने ये कहा कि मैंने उससे कोई बात नहीं की, चलते फिरते उनका जो वर्ड था, he tried to utilise his privilege as Rajya Sabha, Hindi में बोले देता हूं कि उसने राज्यसभा सदस्य के विशेषाधिकार का दुरुपयोग करते हुए संसद के गलियारे में मुझसे बातचीत करने की चेष्टा की, परंतु मैंने उससे कोई बातचीत न करते हुए उससे सीधा संकेत किया कि संबंधित बैंकों से बात करिए, मुझसे बात करने की आवश्यकता नहीं।
सुधांशु भाई, सुधांशु भाई वो भाग रहा है, बैंक उसके पीछे लगे हैं, मुकदमा हुआ हुआ है, वो भगोड़ा हुआ हुआ है, बैंकों ने उसके खिलाफ मुकदमा किया हुआ है, बैंक को सॉलिसिटर जनरल ने बाकायदा ओपिनियन दिया, उसके बाद वो आकर संसद आता है, वित्त मंत्री से मिलता है, भाग जाता है, आप उसका लुकआउट नोटिस वापस कर लेते हैं और दोषी हम। बहुत बढ़िया, सरकार आपकी, भगाएँ आप। एक लाख करोड़ के भगोड़े आपने भगा दिए,
अब मैं जब
सर लुकआउट नोटिस किसके वक्त पे चेंज हुआ?
बैंकों का पैसा लुट गया।
हमारी वजह लुकआउट नोटिस
लुकआउट नोटिस को कमजोर किसने किया? संजय भंडारी किसके वक्त पे
लुकआउट नोटिस को
हमारे टाइम में,
भागा?
विड्रॉ क्यों किया?
हमारे इसलिए कि हमने उसमें एक्सट्रेडिशन भी डाला, विड्रॉ नहीं किया, चेंज किया।
क्या जो आदमी यहाँ था उसका एक्स्ट्राडिशन करवा रहे थे?
दूसरा, दूसरा आपको पता है कि विजय माल्या ने, सर हाँ
नहीं नहीं, ठहर जाइए, ठहर जाइए। जो आदमी हिंदुस्तान में था उसका एक्स्ट्राडिशन कहाँ करवा रहे थे आप?
नहीं, जब हम वहाँ गया ईडी का केस तो लंदन में जाने के बाद दर्ज हुआ, तब तो कोई केस ही नहीं था जब भारत में था, और उसका एक कारण था।
इसीलिए कि ढाई साल तक प्रधानमंत्री को शिकायत होती रही, वो सारी रसीद मैंने, मैंने बाकायदा और आज तक ने दिखाई है, रिलीज की है।
नहीं नहीं रणदीप जी, रणदीप जी, ये
ढाई साल तक प्रधानमंत्री ने कार्रवाई नहीं की और वित्त मंत्री जी की बेटी उस कंपनी से पैसा क्यों ले रही थी?
हाँ मैं आपको बताता हूँ। देखिए मैं बताना चाहता हूँ कि विजय माल्या ने
नहीं, ये बताइए क्या ये सही है कि नहीं है कि वित्त मंत्री जी की बेटी, हमने वो कागज, आदरणीय मित्र, वो पैसा आया उनके खाते में, जब वो भगोड़ा हो गया तो आपने वापस जमा करवा दिया।
नहीं नहीं नहीं, उन्होंने नहीं लिया है। उन्होंने कहा कि वो एक ऑफर आया था जिसको उन्होंने नहीं एक्सेप्ट किया था। अब मैं स्पष्ट बात करना चाहता हूँ, एक बात आप बता दीजिए कि विजय माल्या ने किस प्रधानमंत्री के लिए धन्यवाद का पत्र लिखा है? मैं आपसे मिला, आपकी कृपा से मुझे बैंकों से अतिरिक्त अनुदान प्राप्त हो गया दिवालियेपन पे कगार पे खड़े होने के बावजूद, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ, सादर आपका विजय माल्या।
कृपया नहीं
किसके लिए लिखा? मनमोहन सिंह जी के लिए लिखा, जब वो दिवालियेपन के कगार पे था।
सुधांशु भाई, केवल एक बात का जवाब दे दीजिए, क्योंकि नहीं, मेरे सिर्फ आपसे एक अनुरोध है।
ये लिखा कि नहीं ये बताइए, ये पब्लिक डोमेन में है।
सर पर आपकी सरकार थी और सरकारी बैंकों ने बार बार विजय माल्या की मदद की, क्योंकि फोन जाते थे मंत्रियों से कि इनको लोन देना है।
क्या
पूरी जो बैड लोन्स की समस्या है वो यूपीए के दौर में हुई, क्योंकि सरकार की तरफ से, वित्त मंत्रालय की तरफ से सरकारी बैंकर्स पे प्रेशर रहता था कि जो कारोबारी हैं जो कि अपना ऋण नहीं चुका पा रहे उनको लोन आप देते रहिए।
राहुल भाई, ये दोनों बातें सही नहीं, और ये मैं नहीं कह रहा, संसद के पटल पर जेटली जी के मंत्रालय का जवाब है। जब हमने सरकार छोड़ी तो उस समय बैड डेट्स कितने थे?
दो लाख और लगभग तिरसठ हजार करोड़। मैं नहीं कह रहा, आप संसद के पटल पर लिखित जवाब जेटली जी का दिया है। आज कितने हैं? दस लाख इकतीस हजार करोड़।
सर अगर नेता फ़ोन करता रहे, बैंकर को बोलते रहो कि नया लोन देते रहो तो बैड डेट कैसे होगा?
आप दे, देखिए सुनिए तो सही, दो लाख तिरसठ हजार करोड़ के बैड डेट्स एनपीएस साढ़े दस लाख और अब बारह लाख करोड़ हो गए, और जुम्मेवार हम। आठ लाख करोड़ का बैड डेट आपके समय हुआ, उसके लिए भी हम जुम्मेवार।
क्योंकि अब नहीं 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 सुरजेवाला नहीं नहीं सुरजेवाला जी, इसलिए इसलिए क्योंकि कारोबारी और बिजनेसमैन अब डर रहे हैं, उनको मालूम है अगर लोन नहीं दिया तो जेल होगी। उनको मालूम है कि इंसॉल्वेंसी और बैंक्रप्सी कोड बन चुका है जिसके तहत आप जितने भी बड़े उद्योगपति क्यों ना हो, आपका पूरा साम्राज्य आपसे छिन जाएगा, क्योंकि मोदी सरकार वो नियम कायदे कानून लेके आई है जो कि आपके वक्त पे नहीं थे।
नहीं, ये बात भी राहुल भाई सही नहीं है। आईबीसी कोड का डेटा निकलवाइए, आईबीसी कोड में रिकवरी है तीस परसेंट, वो सत्तर परसेंट किसकी जेब में जा रहा है? वो सत्तर परसेंट उद्योगपतियों की ऋण माफी का एक कानूनी लूट का तरीका आपने आईबीसी कोड के माध्यम से बनाया है।
भाई अगर
किसी दिन बहस करिएगा, मैं एक एक अकाउंट के कागज आपको दिखाऊंगा।
अगर दिवालियेपन वाले के पास शत प्रतिशत होता तो वो दिवालिया ही क्यों होता?
तो इसीलिए आप सत्तर पर तो आप तो आप उसका तो सत्तर प्रतिशत माफ कर देंगे, पर बासठ करोड़ जो इस देश का किसान है उसका नहीं।
वो तभी होता है जब आपको लगे कि वो बर्बाद होने वाला। मैं तो एक सवाल पूछा था ना, आपने फ्यूजिटिव ऑफेंडर बिल क्यों रुकवा दिया था राज्यसभा में, ताकि विजय माल्या और मेहुल चोकसी को ब्रीदिंग स्पेस मिलती रहे?
चलिए इस पे एक बार फिर से बहस होगी। अब कौन दिवालियों को बचा रहा था और सात तारीख को कौन दिवालिया होने वाला है, बहस इस पर रही।